GPAT exam. GPAT एक एमसीक्यू बेस्ड एग्जामिनेशन है और ये एम फार्मेसी में एडमिशन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो एमसीक्यू बेस्ड एग्जामिनेशन है तो आप केवल थ्योरी प्रिपेयर करने से काम नहीं चलेगा, इसलिए ज़रूरी है कि आपके पास एमसीक्यू प्रैक्टिस बुक्स भी हो। तो GPAT में एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए मैं दो बेस्ट बुक आपको बताने वाली हूँ, जिसमें से पहला है complete companion for GPAT and other competitive examination in pharmacy. ये पहली बुक मैं रिकमेंड करती हूँ जो आप जब GPAT के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन की शुरुआत करें तो ये बुक आपको ज़रूर लेनी चाहिए। इसमें बहुत सारे एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं, five thousand plus M C multiple choice questions हैं और काफ़ी हद तक ये बुक बहुत अमेजिंग है क्योंकि इसमें शॉर्ट थ्योरीज भी इंक्लूडेड है। इसमें content as per your syllabus दिया गया है और पूरा जो GPAT का सिलेबस है इस इस बुक में कवर कर दिया गया है। इस तरीके से इस तरीके से इसमें सारे सब्जेक्ट हैं और साथ ही कुछ प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपको मिलेंगे। सब्जेक्ट क्या क्या मिलेंगे आपको? फिजिकल फार्मास्यूटिक्स, फार्मास्यूटिक्स में फिजिकल फार्मास्यूटिक्स, फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग और dispensing pharmacy, biopharmaceutics, jurisprudence, cosmetic preparation, microbiology, pharmaceutical technology and modern pharmaceutics और फार्माकोलॉजी और, और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और नाइपर के लिए जो क्वेश्चंस पहले नाइपर एग्जाम में आते थे अब वो भी GPAT के थ्रू थ्रू ही होता है, तो उसके भी क्वेश्चंस इसमें इंक्लूड हुए हैं। तो सबसे पहले आपको मिलेगा GPAT का सिलेबस। GPAT के सिलेबस के बाद आपको मिलेगा GPAT का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। अबाउट द examination, कुछ एग्जामिनेशन टिप्स भी दिए गए हैं इसमें, मैनेजमेंट स्ट्रेटजी। उसके बाद आपको मिलेगा ग्रेजुएट फार्मेसी एप्टीट्यूड टेस्ट यानी GPAT exam का क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर का। उसके बाद आपको टॉपिक वाइज सारी चीज़ें मिलेगी और ढेर सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी मिलेंगे। तो जैसे ये प्रीवियस ईयर वाला ख़त्म होता है, आपके मेन टॉपिक शुरू हो जाते हैं और हर टॉपिक को एक दो पेज में कंप्लीट कर दिया जाता है हर एक सब्जेक्ट को। उसके बाद लास्ट में आपको एमसीक्यूज़ मिलते हैं हर चैप्टर के लास्ट में। तो इस तरह से ये बहुत अच्छी बुक है एमसीक्यू प्रिपरेशन के लिए। आंसर्स भी आपको मिलेंगे, सारे एमसीक्यूज़ के आंसर आपको लास्ट में आंसर कीज़ में मिल जाएंगे। तो ये बहुत अच्छी बुक है GPAT complete companion for GPAT by Pearson. ये बुक आपको ज़रूर लेनी चाहिए अगर आप GPAT की प्रिपरेशन कर रहे हैं।
दूसरी बुक जो मैं रिकमेंड करूँगी वो है GPAT कंपेनियन। इस बुक को मैंने पहले इसलिए नहीं रिकमेंड किया क्योंकि इस बुक में ढेर सारे मिस्टेक्स हैं और लेकिन उन मिस्टेक्स की तुलना में इसमें जो एमसीक्यूज़ दिए गए हैं वो ज़्यादा बेहतर हैं, इसलिए ये बुक काफ़ी अच्छी है। कुछ मिस्टेक्स के कारण हम किसी बुक को ख़राब नहीं कह सकते, तो ये बुक बहुत बेहतरीन है। बस आपको पहले उस बुक को पढ़ के थोड़ा नॉलेज गेन कर लेना है, उसके बाद आप GPAT कंपेनियन को ख़रीदिए बाय, ये है करियर फार्मा करियर पब्लिकेशन से। और इस बुक में आपको क्या-क्या मिलेंगे वो मैं दिखा देती हूँ। सबसे पहले तो इसका कंटेंट देखिए, GPAT के 2020 से लेके GPAT 2010 तक के सारे क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। उसके बाद गेट 2019 से लेके गेट 1998 तक के सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। इसमें सब्जेक्ट वाइज भी दिए गए हैं क्वेश्चन, तो ढेर सारे एमसीक्यूज तो आपको मिलेंगे ही, साथ ही उसके आंसर कीज़ भी आपको मिलेंगे। और कुछ दूसरे तरह के क्वेश्चन पेपर्स हैं ड्रग इंस्पेक्टर वगैरह के, तो वो भी काफ़ी अच्छे हैं। बस इसमें कुछ मैं बता देती हूँ। देखिए इसमें क्वेश्चंस में भी मिस्टेक है तो उसको ध्यान रखिएगा, मतलब मिस्टेक छोटा-छोटा है, उतना मिस्टेक हम अगर आप GPAT की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उतना मिस्टेक आप सुधार सकते हैं। तो जैसे कि ये पहला क्वेश्चन देखिए, an excipient Ludi press for liquid dosage form is co processed excipient of. तो इसमें ऑप्शंस में देखिए लैक्टोज मोनोहाइड्रेट, कोलिडोन थर्टी और कोलिडोन सी एल दिया है। तो ये असल में ये कोलियोन नहीं है, कोलिडोन है। सभी में इसमें कोलियोन कोलियोन दिया गया है, लेकिन एक्चुअली में ये कोलिडोन है। तो ऐसे मिस्टेक्स आपको खुद सुधारने होंगे। और एक जगह देखिए यहाँ पे आंसर में मिस्टेक है। यहाँ पे जब हम ये क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर फोर होना चाहिए, बट इसमें आंसर दिया है, एक मिनट में आंसर भी दिखा देती हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर यहाँ पे थ्री दिया है, लेकिन क्वेश्चन नंबर के थ्री थ्री का आंसर फोर होगा। इनके अगर हम इनके एक्सप्लेनेशन को देखें तो एक्सप्लेनेशन के अकॉर्डिंग ही आंसर फोर होगा। और देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में भी ये प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है, यहाँ पे zero point two percent weight by weight होगा और यहाँ पे भी zero point two percent weight by weight होगा। तो ये मिस्टेक्स हैं और ऐसे मिस्टेक्स को हम कुछ मिस्टेक्स को सुधार सकते हैं। तो ये बुक मैं रिकमेंड करती हूँ क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। You can see ये कम से कम वन थाउजेंड से ऊपर इसमें पेज हैं और इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व करते करते आपकी GPAT की काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी। एक्सप्लेनेशन भी काफ़ी अच्छे से दिए गए हैं इसमें। अगर आप पहली बार GPAT दिला रहे हैं तो ये बुक आप ज़रूर रखिए, क्योंकि GPAT का एग्ज़ाम MCQ बेस्ड एग्ज़ाम है और आपकी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए एमसीक्यू सॉल्व करने की। इसमें जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो भी काफ़ी काम आने वाले हैं।
और इस तरह से ये बुक बहुत अच्छी बुक है, बस आपको कुछ मिस्टेक्स हैं उनको खुद से सुधारना होगा। तो मैं ये बुक हाईली रिकमेंड करती हूँ, ये भी और ये भी। तो ये दोनों बुक आपको GPAT में MCQ preparation में मदद करने वाले हैं। So this is the end of the video. अगर आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रहा तो don't forget to subscribe UG GPAT guide and press the bell icon to get the latest updates of our videos.